नमस्वार दोस्तों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आने वाले पंच दिन परने वाले हैं बहुत महत बदलाव जोने अगर आप शुनेंगे तो दोस्तों दावे के शाथ कहते हैं कि दोस्तों आप शुभी का होस उड़ जाएगा जिया दोस्तों और दो जुनकाल में अबी तक शफलता की प्राप्ती नहीं हो रही है। जी दोसों आज की दिवियों में हम आपको कुछ यशी महत्पूल ग्यान देने वाले हैं, आपको आगे नहीं बलकि पीछे ढगर रहे हैं तो दोस्वों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और इन्हें शुरूश देकर अंधर तक देखेगा जिया दोस्वों तो आई दोस्वों बात करते हैं शर्परतम दोस्वों जो भी बगवान भोली नात के शच्चे भक्तिस वीडियो को देख रहे हैं दोस्वों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें और कमेंट बोक्ष में शच्चे मन्से हर हर महादेव लिग दें भगवान भोली शंकर का आप शवी को आशिरवात प्राप्त होगा जो उनकाल के कश्च समापत होंगे जिय अदोसों तो आई दोस्वों बात करते हैं दोस्वों आप शुग बता दे कि आप शबी जाता करस्व भाव्षे बहुते शान सबहाव की इंशान होते ही जुनकाल में कभी भी किशिए के शाहत आप लोगो उलजना नहीं चाहते जहां भी जाती ही अपने कारी निकाल कर वहां से चले आते ही लेकिन दोसों आप शबी को बताया दें और परिशानियां ही चल रही है और दोसों इन श्रवी का मुख्रिकारण यही देखा जा रहा है कि आप जितना श्रवी के शामनायँ अच्छे बनते हीं जितना आ चाहते कि लोग आपको कभी भी गलत न शमजें गलत लगते हैं उतना ही आपके उपर पक्री दोस्टों आपके अपने या बात देखा होगा लु里ख़ दोस्टों आप इनकरप परकार आप जोन क County देते हैं आपके ही बहुनाओं की कदर नहीं होती है वे जगह और आपको ही हर जगह से नुक्षान उठाना पड़ता है तो दोस्तों इनका अर्थ क्या है हम आप शिवीश से भूछते हैं कि दोस्तों आप जितना ही शिम्पल रहते हैं जितना ही आप शब से अच्छा रहने क क्यों देते हैं कि दोथों आप उनकी नजरों में खटक नहीं लगते हैं हैं। जर्ट को बता दें कि दोसुद्ध आपको किसी के शामने दुखी व्यक्त नहीं करते हैं। हलांकि दोस्वब्स सब्सक्राइ नहीं कि और दोस्थोंद्य entrar पाइदा और दोशों और यह दोशों अषी की ऐता है सवंकी अच्छायों की ऑफायदा। जे दोसों और जब उन्हें मौका लगता है तो दोसों वह आपकी कमजोर जगह पर ही लात मारते हैं यूँ कहें तो दोसों जिस जगह पर आपको नुक्षान जदा हो दोसों वेशे ही कदम उठाते हैं आपको हमेशा लोगों की नजरों में नीचा गिराने का प्रयाश करने लगते हैं तो दोसों आखिर कब तक आप इन शबी चीजों को शेहते रहेंगे दोसों अब वक्त आ गया है हम कहते हैं कि अपने जुनकाल में आप कुछ विशेश बातों का ध्यान जरूर रखेगा ज्या दोसों यह आपकी जीवन के लिए बहुत ज़्यादा उशक है ज्य जनकाल में आपकी मंजिल तभी जाकर मिलेगी जाना है यह दोसों कौनसी वह बात है क्योंसी वह गलती है कौन शाओवा भूल है जो कि अब आपको अपनी जुनकाल में बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्फने जिरुणकाल के आप शे शब से बड़ी और फैली गलती है कि द देते हैं दोस्टों आप दिल के जितना भी भोले होते हैं दिल के जितने भी अच्छे इंशान होते हैं उतना ही दिल से आपके लिए अच्छा शाबित हो शकता है लेकिन दोस्टों आप शबी को बता दें कि यही अच्छाई आपको जुनकाल में अगर नीचे गिराती है तो सब्सक्राइब अपने सब कुछ किसी को पर बिल्कुल भी ना छोड़े हर कारियों की जांच करें हर चीज में अपने आप एक हांथ जरूर रखें पर दोस्वों आपकी जुनकाल की दूसरी जो बात है दोस्वों वह है कि पिछले श्रमे की जो भी बीती गई दर्द ना ग्यादे हैं जो पिछले श्रमे हुवी परिशानी है दोस्वों उन्हें आप भूलने का प्रयाश करें जी पिछले श्रमे की बातों को अगर आप अभी शोचेंगे तो दोस्वों आपकी जुनकाल में अवर्ष है आपको परिशानी होगी और आने वाली करये कलापों की बारे में आप अच्छी तरीके दिसे शोच नहीं पाएंगे और दोस्वों अगर अच्छी तरीके से आप समझकर आप आगemie में आपको कुछ और भी प्रिक्रतन करने हैं जई दो सो गुए आपको कारी करवे हैं जिसके मात रह रहींद दोसुन उन्हें मैं आपको शुदार करना होगा जे दोसों, कि वे दोसों एक श्वक्च इंसान को शंगत के वज़ेशे बहुत सारी मुश्यवतों का शमना करना पड़ता है जे दोसों, अगर आप चाहते हैं कि हमारा यह कारी शफल हो जाएगा, इस कारी में हम लग रहे हैं, बहुत महनत कर रहे हैं लेकिन दोसों, अगर आपके शात में रहने वला व्यक्ति, उनके शोच आप से अलग है, आपके अच्छे सोच है, तो उनके बुरे शोच है तो दोसों, सब से पहले आपको बुरे शोच वालों व्यक्तियों से दूर रहना होगा, जे दोसों तो दोस्तों आप कितने भी अच्छे शोच क्यों न रख ले अगर बुरे विक्तियों के शात रहेंगे तो दोस्तों आपके जुनकाल में आपको गलत आदत जरूर ही लग जाएंगे जिस चीज को आप नहीं भी करना चाहेंगे उन बुरे लोगों के वजश्य आप उसकारिय हो गई और बाद में अब आप पस्ता रहे हैं जे दोस्तों अगर आप एशे जिवन से गुजड़ी हैं तो दोस्तों कमेंट करके आप हमें जरू बता रहे हैं यह बाते शत्य है शटिक है तो जरूर हमें कमेंट करके अपने राय दिजीगा जे दोस्तों आगे बात करते है जुनकाल की सबसे आखरी अच्छी श्रीक के बारे में ज्या दोसों आप शीव को बता दें कि दोसों यह जो बात है आपके जुनकाल के लिए बहुत यह दावशक है और जुनकाल में आपको शबसे बड़ी यहां भूमिका निमाने वाली है ज्या दोसों आप शीव बता दें कि इंसान को अपनी जुनकाल में आगे बढ़ने के लिए बहुत ही महनत करना पड़ता है बहुत ही प्रिशन करना पड़ता है जो कि दोस्तों आपनी जुनकाल में करते भी हैं बहुत ही ज्यादा शंगर्श आपनी जुनकाल में कर रहे हैं बिना शंगर्श के आपको कोई भी शुफलता नहीं मिलती यह बात बिल्कुर शत है लेकिन दोसों हो आप शुब को एक बात पता दे कि जुनकाल में आपको अब इस बात का ध्यानकना है कि जो भी आप कारी कर रहे हैं क्या हुआ कारिया आपके लिए शही है जिस कारियों में आप मेहनत कर रहे हैं क्या उसकारि और कभी करना होगा जया दोस्वों क्योंकि ये आप अपने जुनकाल में बहुत ज्यादा हाटवर्क करके जिवन में DM-1,000-1,000-2,000 रुपया डेली के कमाशकते हैं लेकिन दोस्वों आपसे व्यक्ति इसमाट वर्क करके दिन में ही लाखों के कमाते हैं तो दोस्वों और यह इश्रुवाट पर तरीके आप शिवी के जुनकाल में आपको एक दिन उंचायों तगले कर जाएगा तो दोस्तों आज का यह वीडियो आप शिवी को कितना प्रशंद आया है दोस्तों आप में कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों आप शिवी के शारे कमेंट पढ़ते हैं तो आप शिवी के शाथ बात करते हैं कि आने वाले पांस दिनों के अंदर आपको अपनी जुनकाल में कौन-कौन शी विश्यश बातों का दियान रखना चाहिए कि आपके शाथ जो भी बुरा वर्ता हुआ है जो भी परिशानियों का आपने पिछले श्युम को नजर आ रहा है जे दोसों लाब के नए मुखे मूलेंगे आपको बता दें कि शिक्षा शंतान और केरियर श्युमंदी आपकी जुनकाल में नए ने लाब आपको देखरों मिलेंगी शाथि आपको बता दें कि माता-पिता का जो भी शेहत पिछले श्युमें बहुती ग मगवानomirishi euchranad更 शते आप Ona दोफिन के चित पैसे नंए तरह जो connections के चलिए टांब ही पेशं के लिकर कर जतें होने वाले हैं जिस कारियों को सब्स्क्राघ्र करके बहुत जयादडा परिशान होते थे दोसमे तो बेश्युमें में प्रस्लिप कर कर दें तक को बहलrenched ग्यान बर्द वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंश रके धन्यवाद